नमस्कार, जय हिंद। सभी सैनिकों, पूर्व सैनिकों, फैमिली पेंशनर्स का सैनिक समाचार इंडिया में एक बार फिर स्वागत है। OROP यानी वन रैंक वन पेंशन के ऊपर महा खुलासा किया है हमारे एक वेटरन ने, जिसमें उन्होंने सीधा सीधा कहा कि OROP 2 का 90% जो फंड है सरकार ने अलॉट किया है वो लेफ्टिनेंट कर्नल और उसके ऊपर के रैंक के अधिकारियों के खातों में जाएगा। JCO, OR और मेजर रैंक तक कुछ भी मिलने वाला नहीं है। ट्रिब्यून इंडिया में 4 अप्रैल 2023 को एक आर्टिकल छपा है और यह आर्टिकल छपा है हमीरपुर हिमाचल प्रदेश से। United front of ex serviceman की रैली को संबोधित करते हुए हमारे वेटरन ने ट्रिब्यून इंडिया को बड़ी बातें बताई है। The one rank one pension scheme will only benefit the majority of retired commissioned officers of the defence services and ex-servicemen below the rank of major would get meager benefits. यानी जो one rank one पेंशन scheme है उसका मैक्सिमम बेनिफिट जो रिटायर्ड कमीशन ऑफिसर्स है उनको जाएगा और मेजर और उससे नीचे की जो सिपाही तक रैंक है उनको बिल्कुल ही कम बेनिफिट OROP का मिलेगा। अब ex-serviceman का क्लेम क्या है? The OROP scheme will only benefit the majority of retired commission officers of the defence services and ex-servicemen below the rank of major would get meagre benefit according to retired Captain Jagdeesh Verma. He said the front would raise voice against anomalies in the OROP. ये बात कही है retired Captain Jagdeesh Verma जी ने और उन्होंने कहा कि जो United front of ex serviceman है वो जब तक उनको हक नहीं मिल जाते OROP में, डिसेबिलिटी पेंशन में, MSP में, MACP में बराबर अधिकार नहीं मिल जाते तब तक अपनी आवाज उठाते रहेंगे। This was recently stated by a retired Captain Jagdeesh Verma while addressing a meeting of the United Front of Ex-Servicemen here. He had said a memorandum would be sent to the government through 12 deputy commissioners in the state on Monday. He said widows of ex-servicemen and families of martyrs would participate in protest rallies to be organized in the near future. यानी 3 अप्रैल 2023 को जो एक ट्रेलर देश के तमाम पूर्व सैनिकों ने दिखाया अपने अपने जिलों में, अपने अपने ब्लॉक में जाके, डीएम एसडीएम को ज्ञापन सौंपे, वो लास्ट ज्ञापन नहीं थे, वो केवल एक डेमो था और आने वाले समय में इस प्रकार के कई प्रोटेस्ट और आयोजित किए जाएंगे, जिसमें ex-serviceman, families of martyrs, widows, family pensioners, veterans सब शामिल होंगे। और ये देशव्यापी आंदोलन का रूप ले चुका है। 20 फरवरी 2023 को जंतर मंतर से शुरू हुए इस आंदोलन ने पूरे देश में रफ्तार पकड़ ली है। हर एक सैनिक, पूर्व सैनिक अब जाग चुका है और अपने हित के लिए बात कर रहा है। अभी तक जो सैनिकों और पूर्व सैनिकों को अपनी मांगों के बारे में इतनी जानकारी नहीं थी, अब सोशल मीडिया और छोटी-छोटी रैलियों के जरिए अपने डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक लेवल में जो ex-serviceman यूनियंस है, उन्होंने पूर्व सैनिकों को उनकी मांगों के बारे में अच्छी तरीके से समझा दिया है। तो यही कहेंगे कि पूर्व सैनिक अब जाग चुके हैं, सरकार को जागने की आवश्यकता है। लोकतंत्र में जनता की चलेगी, जनता की बात जो करेगा उसी की सरकार चलेगी। और हिमाचल प्रदेश के सैनिक तो इतने जागरूक हैं कि वो जब चाहें जिसकी चाहे सरकार बना सकते हैं और गिरा सकते हैं। आपने विधानसभा चुनाव में देख लिया होगा, यदि वही ट्रेलर लोकसभा के चुनाव में चल गया तो मौजूदा सरकार के लिए काफी मुश्किलें खड़ी हो जाएगी। इसलिए पूर्व सैनिकों की आवाज को सुनना बहुत जरूरी है, जिन्होंने इस देश को आगे बढ़ाने में अपना अहम योगदान दिया है। ये एक कड़ी बाई कड़ी जुड़ता जाता है कि पूर्व सैनिक बीच में आए, देश की सीमाओं की रक्षा की और अपने उत्तराधिकारियों को सीमाओं को सुरक्षित सौंपकर रिटायरमेंट आ चुके हैं। तो कोई ये ना सोचे कि जो रिटायरमेंट आ चुके हैं, जो ex-serviceman है, उनका देश को आगे बढ़ाने में, देश को सुरक्षित रखने में कोई योगदान नहीं है। अभी भी यदि देश को जरूरत पड़ती है तो ex-serviceman as a reserve force काम करेंगे। Indian army, air force, navy जो फाइटिंग एक्टिव फोर्सेज है वो अपना रोल अदा करेगी और जो रिजर्व फोर्सेज है जिसमें जितने भी ex-serviceman है वो आते हैं, वो अपना रोल अदा करेंगे और समय पड़ने पर ex-serviceman as a fighting force भी लड़ाई लड़ सकते हैं। तो पूर्व सैनिकों का ख्याल रखना बहुत जरूरी है और हम सरकार से उम्मीद करते हैं कि वो जल्द ही ex-serviceman जो जंतर मंतर पर बैठे हैं उनके साथ मीटिंग शुरू करेगी। तो ये थी साथियों आपके लिए जानकारी। जब Captain Jagdeesh Verma साहब ने बहुत ही अच्छी बात कही।
कि जो 90 परसेंट फंड है वो अधिकारी ले जाते हैं 10 परसेंट बाकी 97 परसेंट जेसीओ और जवानों के बीच में जाता है, वो ऊंट के मुंह में जीरे के समान है। तो बने रहिए चैनल के साथ और अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।